हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल लास्ट वीडियो में हमने देखा गौस का प्रमे क्या होता है आज हम पढ़िए गौस के प्रमे की सहायता से कुलाम के नियम का निग्मन गौस के प्रमे की सहायता से कुलाम के नियम की वित्पत्ति कैसे होगी ये हम देखेंगे है तो इस्टार्ट करते हैं गौस के प्रमे की सहायता से कुलाम के नियम का निगमन अब हम देखेंगे कि हमारे पास माना प्लस की वावे से जो बिंदू ओ पर इस्थित है तो हम ओ से आरदूरी पर एक क्या गोला खीशते हैं इस गोले का प्रस्ट क्या होगा गोसी प्रस्थ होगा और इस गोले के प्रस्थ पर इस्थित प्रतियक बिंदू पर विद्धू छेतर की तीवरता का परिणाम क्या होगा समान होगा और इसके दिशा क्या होगी तरची दिशा में बाहर की ओर होगी और विद्धु चेत्र की तीवरिता का परिमार समान होगा है ना अब हम इस गोले के गौसी प्रस्ट पर एक चेत्र फल अवियव क्या लेते हैं डी एस लेते हैं डी एस एक अवियव लेते हैं इसके दिशा भी क्या होगी बाहर की ओर होगी है ना द्रिजी बाहर की ओर होगी इस प्रकार क्या हो जाएगा प्रतिक विंदु ई और डी एस के बीच का कौण यहां पर क्या होगा जीरो अंस का होगा यह जो कौण यहां पर ई और ds के बीच कौण है थीटा थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा जीडो अन्स हो जाएगा तो अब हम आगे सॉल्व करेंगे इतना सबसमाज आगे ना तो हम देखेंगे गौस के प्रमे से गौस का प्रमे क्या कहता है हम लास्ट वीडियो में देख चूके हैं गौस का प्रमे क्या होता है तो यदि किसी बंद प्रष्ट से गुजरने वाला संपूर्ण विद्ध रक्स मतलब फाई ई विद्ध रक्स को किसे डेनोट करते हैं फाई ई से तो किसी बंद प्रष्ट से गुजरने वाला संपूर्ण विद्ध रक्स उस बंद प्रष्ट के अंदर उपस्थित कुल आवेज का क्या होता है 1 अपॉन एप्सलों 0 गुना होता है ये क्या कहलाता है गौस का प्रमे अब हम देखेंगे गौस के प्रमे से 5e बरावर Q अपॉन एप्सलों 0 या इसी को हम लिख सकते हैं phi e की value क्या होती है e into ds equal to हो जाएगा q upon epsilon 0 अब इसी को हम क्या लिख सकते हैं e ds cos theta equal to q upon epsilon 0 यहाँ theta की value क्या है 0 ans है तो इसको लिख देंगे e ds cos 0 ans बराबर हो जाएगा q upon epsilon 0 cos 0 की value क्या होती है 1 होती है तो यह हो जाएगा e ds equal to q upon epsilon 0 यह हो जाएगा e 5ds equal to q upon epsilon 0 है ना लेकिन हमें पता है की यह क्या होता है गोली गोसी प्रस्ट का संपूर्ण छित्फल होता है है ना और गोली गोसी प्रस्ट के संपूर्ण छित्फल का मान क्या होता है 4 pi r square तो हम इसकी value समी करन एक में लग देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा e into 4 pi r square equal to q upon epsilon 0 ठीक है या इसी को हम क्या लिख सकते है e equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r square यह हो गया equation 2 अब हमारे पास e की value क्या आ गई है 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r square यदि हम बिंदू P पर बिंदू P पर एक अन्य आवेस क्या लेंगे q 0 तो आवेस q 0 पर लगने वाला बल क्या हो जाएगा f पराबर q 0 e हो जाएगा अब f में इसमें e की value रख देंगे तो हमारे पास क्या जाएगा 1 upon 4 pi epsilon 0 q q 0 upon r square यही क्या है कुलाम का नियम है इस प्रकार हम गौस के प्रमे से कुलाम के नियम की विद्बत्ति कर सकते है ठीक है यही कुलाम का नियम है और equation 2 जो है यह विद्बत्चेत्र की तीवरता का व्यनजक है ठीक है तो हमारा यह topic यहीं end होता है यदि वीडियो अच्छा लगे तो like, subscribe, comment जरूर करें इसी के साथ हमारा first chapter end होता है ठीक है, धन्यवाद निया यह वीडियो जो है